नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है first world war और उसमें भारतीय सैनिक। जो first world war था वो 1914 में शुरू होता है और 1918 तक चलता है, जिसमें लगभग डेढ़ करोड़ लोग मारे जाते हैं। तो जो first world world war का तत्कालीन कारण था वो ये था कि ऑस्ट्रिया के राजकुमार आर्चड्यूक की हत्या, आर्चड्यूक के साथ साथ उनकी पत्नी की भी हत्या हुई थी और इस हत्या की वजह से ऑस्ट्रिया ने सर्बिया पे आक्रमण किया और सर्बिया की सहायता के लिए जर्मनी आगे आता है और जर्मनी ऑस्ट्रिया पे आक्रमण करता है और इस तरह से गुटबाजी आगे बढ़ती बढ़ती जाती है। और जो ब्रिटेन था वो भी बेल्जियम और लग्जमबर्ग पे जब जर्मनी आक्रमण करता है फ्रांस की तरफ बढ़ने पर, जबकि लग्जमबर्ग और जर्मनी, लग्जमबर्ग और बेल्जियम तटस्थ थे, तो इन पर आक्रमण करता है, तो इस वजह से ब्रिटेन भी उनके साथ आ जाता है और ब्रिटेन के साथ जापान खड़ा हो जाता है और जर्मनी की तरफ से उस्मानिया ओटोमन साम्राज्य था जो वो खड़ा हो जाता है और इस तरह से युद्ध शुरू होता है और इसमें लगभग चालीस देश आमने सामने खड़े होते हैं और बहुत बड़ी त्रासदी हो जाती है। तो ये युद्ध 28 जुलाई 1914 से 11 नवंबर 1918 तक चलता है और इसमें मूल रूप से यूरोप, अफ्रीका और पूर्व मध्य, आंशिक रूप से रूस, चीन और प्रशांत द्वीप एरिया में ये युद्ध लड़ा जाता है। और इस युद्ध में जो युद्ध में लगभग सात करोड़ सैनिक भाग लेते हैं और लगभग डेढ़ करोड़ लोगों की मौत होती है। और इस युद्ध में जो जर्मनी और ओटोमन साम्राज्य था उनकी हार होती है। ओटोमन साम्राज्य, जर्मनी, सर्बिया जो ये वाला गुट था, तो इनकी हार हो जाती है और एक बहुत बड़ी मानव त्रासदी के तौर पे ये उभर के आता है। और इस युद्ध के दौरान स्पेनिश फ्लू नाम की एक बीमारी फैली थी, जैसे आजकल ये कोरोना फैला है उसी तरह की बीमारी फैली थी, तो इससे भी लगभग पाँच करोड़ से दस करोड़ लोगों की मौत हुई थी। युद्ध में जो हमारे देश की सेना थी, भारतीय सेना, indian army, वो ब्रिटेन की तरफ से लड़ती है और जो हमारे नेता थे उस समय, उन लोगों का ये विचार था कि अगर हम ब्रिटेन की तरफ से लड़ेंगे तो ब्रिटेन हमारे लिए, हमारे से खुश होके, भारत से खुश होके हमें आज़ादी गिफ्ट में दे देगा।
लेकिन ये बात सच नहीं हो पाती है और जो ब्रिटेन, ब्रिटिश हैं वो ऐसा नहीं करते हैं। तो उस समय भारतीय सेना की क्षमता लगभग पंद्रह लाख की थी और भारतीय सेना के लगभग पाँच लाख लोग इस युद्ध में शामिल हुए थे। और इस युद्ध में जो लोग शामिल हुए थे उनमें से लगभग पचहत्तर हज़ार लोग, लोगों, लोग शहीद हो गए थे प्रथम विश्व युद्ध में और लगभग सत्तर हज़ार के आसपास लोग घायल हुए थे। तो इस सेना में भारतीय, इस युद्ध में भारतीय सेना को एक बड़ी कीमत चुकानी पड़ी और इस सेना का सीधा फ़ायदा ब्रिटेन, जो भारतीय सेना थी उसका फ़ायदा ब्रिटेन को मिला। भारत को इसका कोई ख़ास फ़ायदा नहीं मिला। भारत सिर्फ उनकी तरफ से लड़ने वाली एक सेना के तौर पे था। तो ये जो भारतीय सैनिक हैं वो ब्रिटेन की तरफ से लड़े और वो अफ्रीका में हो गए, पूर्वी एशिया में हो गए, ऑटोमन एरिया में हो गए, जो तुर्की का एरिया है वर्तमान में, वहाँ लड़े थे और बहुत सारे सैनिक शहीद हुए थे। में से दरवान सिंह नेगी भी थे जो उनतीसवीं गढ़वाल राइफल राइफल में थे। तो इन्होंने फ्रांस के फ्रेंटू फ्रेंच टुवर्ड में तेईस चौबीस नवंबर 1914 की रात को ग्रेट गैलेंट्री के लिए यह सम्मान इनको दिया गया। Frank Alexander Prince de Albert इनको भी ये सम्मान दिया गया। अधिकारी थे वो हो गए William Bruce, Eustace Jotham, Mir Dast, John Smith, Kulbir Thapa. Kulbir Thapa three री गोरखा राइफल्स के थे। लाल एक और सेना सैनिक थे जो फोर्टी वन वी डोगरा के सदस्य थे। John Alexander Stein Indian Medical Service के सदस्य थे। शाह सहमद खान उनचास उन उनासीवीं पंजाबी राइफल के सदस्य थे। गोविंद सिंह अट्ठाईस अट्ठाईसवीं लाइट कैवलरी के सदस्य थे। करण बहादुर राणा थ्री री गोरखा राइफल्स के सदस्य थे। बलदू सिंह चौदहवीं मुर्जे मुर्जेर जाट लॉरेंस के सदस्य थे। तो इस तरह से काफ़ी सैनिकों को यहाँ victoria cross भी दिया गया, जो ब्रिटेन का सर्वश्रेष्ठ नागरिक सम्मान था। और 1919 में भारतीय सेना के लगभग पाँच लाख जवानों को वापस बुलाया गया युद्ध के बाद।
और जब प्रथम विश्व युद्ध खत्म हो जाता है तो 1919 में तृतीय अफगान युद्ध के लिए अंग्रेज़ भारतीय सेना का उपयोग करते हैं। उस, उसी दौरान 1919 1920 में वजीरिस्तान के अभियान में भी इनको शामिल किया जाता है। और 1930-31 में अफरीदियों के खिलाफ 1933 में मोहम्मदों के खिलाफ और 1935 तथा अंत में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भी ये भारतीय सेना का फ़ायदा लेते हैं। तो ब्रिटिश जो हुकूमत थी उसने भारतीय सेना का बड़े स्तर पे फ़ायदा लिया युद्धों में और वो जो जीत थी वो ब्रिटिश सैनिक, ब्रिटिश एम्पायर की जीत हुई थी और उसका भारतीय सेना को कोई विशेष फ़ायदा नहीं मिला था। तो जिस तरह से ये ऐतिहासिक किस्से हैं, उनसे ये दिखता है कि ब्रिटेन ने किस तरह से भारतीय सेना का फ़ायदा लिया और जो हमारे नेता थे उस समय, महात्मा गांधी जी भी उस समय उभरते हुए नेता थे और उन्हें इसी वजह से भर्ती वाला सार्जेंट भी कहा गया, क्योंकि उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध में भारत के नौजवानों को प्रोत्साहित किया था कि वो ब्रिटिश सेना में भर्ती हों और ब्रिटेन की तरफ़ से लड़ें। उनको ये लगता था कि ब्रिटेन खुश होकर भारत को स्वायत्तता दे देगा या आज़ादी दे देगा तो ऐसा हुआ नहीं। तो दोस्तों, ये हमारा किस्सा था प्रथम विश्व युद्ध के दौरान का। किसी वीडियो में हम प्रथम विश्व और द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में कंप्लीट बात करेंगे। Thank you दोस्तों।